देखिए नाटक में मेरी रूची इसलिए ज्यादा रही जैसे मेना जी आपसे कहा कि वो मुझे मनश्य के मन के अंतर दूंदों को समझने में मदद करता है। नियती से सीधे जुड़ते हैं और वो अपने आंतरिक दूंदों से गुजरते हुए उनसे जुड़ते हैं। अब पुरु जो है वो अगवर्ध यायती हो गया है तो अपनी मा का पती हो गया है। पर वो ऐसा नहीं स्विकार कर पाता है। उसकी मा सर्मिष्ठा जो है वो यह देखती है कि यह बुढ़ापा मेरे पती का है। लेकिन पुरु उसको भोग रहा है। तो वो पुरु से कोई बेटे का समंध भी नहीं स्थापित कर पाती है। और पती का समंध भी स्थापित नहीं कर पाती। तो इस तरह के द्वंद जो अंतरवयक्तिक समंधम आ जाते हैं वो मेरे लिए अधिक महत्पुन होते हैं। इसलिए नाटक काफी पसंद भी किया गया, बहुत जगों पे खेला गया, अनुवाद वगरा भी उसके कई भासां में होई। लेकिन वो इसलिए उस कथा से भिन हो जाता है, जो एक सामानी कथा के रूप में हो कही जाती है। इसी तरह से एक नाटक में ने लिखा जिल्ल सुभानी जो राश्ट्री नाट्री विध्याले में राजियन गुप्ता ने किया था। उस नाटक में एक सुल्तान है, जो एतियसिक सरित्र है, वो सुल्तान क्या करता है अपने गुलामों के साथ में, उसका होमोसेक्सुल संबंद है। और सारे दुनिया को मालम है, दर्बार में खुलियाम वो उसको अपनी गोद में बिठाता है, त्यारी करता है। तो मैं ये दिखाना चाहरा हूँ कि सत्ता जो है, वो कितनी बेशर्म हो सकती और उसके बावजूदी लोग कितना उसको उसकी पूजा करते रह सकते हैं। चाहे वो मंद से चाहे या ना चाहें, कितने वेवस हो जाती हैं उसके सामने। और किस तरह से वो उसमें आगर आपने सार्टक को देखेंगे या पढ़ेंगे तो आप भी पाएंगे, कि जो सारे दरबारी हैं और दूसरे लोगें में किसी की हिम्मत नहीं कि वो कुछ कह सके उसके उसके बारे। इस तरह एक नाटक बलबन को लेकर कहें जो बाहर गुलाम बासा उसका नाम है जो एक तरह से सत्ता से जुड़ने में अपने व्यक्तित्र की सार्टक्ता समझता है। तो एक डरावा व्यक्ति है, जो मैं ये मानता हूँ कि डरावा व्यक्ति सत्ता से जो ने में अपनी सार्थत्ता मानता है, सत्ता की लालसा एक डरे हुई व्यक्ति की लालसा है, मनो वैज्ञानिक दिस्टी से, तो इस तरह की कुछ नाटक मैंने लिखे और उसमें भाशा का मैं अपने बाहर को मैं अपने अंदर कैसे ला सकूँ यह मिरे लिए मुख्य कविता का थीम रहा है तो इसलिए प्राकर्तिक परिवेश हो मेरे अपने जो इलाके का परिवेश है रेगिस्तान ने चारों पर फैला हुआ एक पूरी सीरीज है मेरे अंदर हैं और किस तरह उनको मैं देखता हूँ यानि एक व्यक्ति कैसे उनको देखता है और कविता है इसलिए अदिक पसंद भी आती हैं कभी-कभी मैं फुद भी बैठके पढ़ता हूं उनको अपने उसको समझने के लिए इसमर्तियां भी हैं उनने मेरे बच्पन की इसमर्तियां भी हैं जिस शेर में रहा उसकी पी जिन मकानों में रहा उसकी पर कैसे वे सारे मेरे व्यक्तित का हिस्सा बन देए हैं जो हर व्यक्ति के व्यक्तित का हिस्सा बन जाती है इन चीजों में और धीरे-दीरे अभी पि सारा जीवन कैसे वियर्थ हो जाता है उस वियर्थ जीवन मैसे कैसे छोटी सी चीज उसको सार्थत्ता दे जेती है इन सारी चीजों को लेकर के इस तरह का नभावों को लेकर के लिखेता है